जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग iifl finance limited company के बारे में बात करेंगे। इस कंपनी ने हाल ही में dividend देने की घोषणा की है, तो इस वीडियो में हम लोग इसके dividend के बारे में बात करेंगे, जानेंगे कि इस कंपनी का dividend कब मिलेगा, कितना रुपया मिलेगा तथा इसका जो dividend का अमाउंट है वो बैंक अकाउंट में कब तक आ जाएगा। इसके अलावा कंपनी ने quartet 3 के रिजल्ट भी जारी किए हैं, तो इसके रिजल्ट के नतीजों पर भी चर्चा होगी। कुल जमा बात यह है कि वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, iifl finance limited एक finance सेक्टर की कंपनी है और यह लोन पास कराने का काम करती है, जैसे car loan, business loan, motor car loan, यही सब यह कंपनी देती है। कंपनी का मार्केट कैप है ग्यारह हज़ार आठ सौ पंचानवे करोड़ रुपया और शेयर प्राइस है तीन सौ पंद्रह रुपया। यह आज के दिन का शेयर प्राइस है। कंपनी हाई लगा चुका है तीन सौ पचहत्तर रुपये का, अर्थात कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम यहाँ तक अब तक आया है। अगर इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग की बात करें तो वह चौबीस तारीख को हुई थी और इसी मीटिंग में दो बातें प्रमुख, दो प्रमुख बातें निकलकर सामने आई, जिसमें कंपनी ने कहा था कि वो इंटरिम dividend देने जा रही है और इसके अलावा कंपनी ने उसी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की जो मीटिंग हुई थी उसमें quartet 3 के रिजल्ट्स के नतीजे जारी किए थे। तो पहले हम लोग इसके इंटरिम dividend के बारे में बात कर लेते हैं, फिर quartet 3 के नतीजों पर चर्चा करेंगे। कंपनी का कहना है कि कंपनी साढ़े तीन रुपया प्रति शेयर dividend, dividend देने जा रही है, यानी कि एक शेयर पर कंपनी आपको साढ़े तीन रुपया dividend देगी, फेस वैल्यू दो रुपये के हिसाब से, यानी कि दो रुपये फेस वैल्यू के हिसाब से कंपनी आपको साढ़े तीन रुपया dividend देने जा रही है। रिकॉर्ड डेट रखा गया चार फरवरी, यानी कि अगर आपको इस कंपनी का dividend लेना है तो आपका नाम कंपनी के रिकॉर्ड लिस्ट में चार फरवरी तक आना चाहिए। और अगर आपके पास इस कंपनी के शेयर नहीं है तो आप इकतीस तारीख तक इस कंपनी के शेयर बाई कर लेते हैं तो आपका नाम चार फरवरी तक इस कंपनी के रिकॉर्ड लिस्ट में आ जाएगा और आप भी एलिजिबल हो जाएंगे इस कंपनी के dividend को पाने के लिए। इसके अलावा बात करें तो कंपनी का जो dividend अमाउंट होगा वो आपके बैंक अकाउंट में तेईस फरवरी के पहले तक आ जाएगा। किसी भी कंपनी के dividend को आने में दो से तीन सप्ताह लगते हैं, बैंक अकाउंट में आ जाता है। लास्ट dividend की बात करें तो कंपनी ने पिछली बार चार फरवरी दो हज़ार इक्कीस को तीन रुपये प्रति शेयर के हिसाब से dividend दिया था। देखिए, यह कंपनी साल में सिर्फ एक बार dividend देती है और इसका इतिहास रहा है कि अब तक यह अढ़ाई रुपये से पाँच रुपये के बीच में ही dividend देते आई है। पिछले बार कंपनी ने सिर्फ तीन रुपये dividend दिया था, लेकिन इस बार पचास पैसा बढ़ा है, साढ़े तीन रुपये dividend पे करने जा रही है। अब हम लोग कंपनी के quartet 3 के रिजल्ट पर चर्चा करते हैं। देखिए, quartet 3 के रिजल्ट में कंपनी का रेवेन्यू, मुनाफा, अर्निंग पर एक शेयर, हर एक चीज़ क्वार्टर टू के मुकाबले बेहतर हुआ है। अगर रेवेन्यू की बात करें तो quartet 3 में कंपनी का रेवेन्यू अठारह सौ तैंतालीस करोड़ हो गया है, जो कि क्वार्टर टू में सिर्फ सत्रह सौ तेरह करोड़ था। रेवेन्यू बढ़ा है। आ, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, इसको शुद्ध मुनाफा कहते हैं क्योंकि यह टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनी के पास बचता है। यह तीन सौ दस करोड़ हो गया है quartet 3 में, जो कि क्वार्टर टू में सिर्फ दो सौ बानवे करोड़ था, यानी कि अठारह करोड़ का शुद्ध मुनाफा हुआ है कंपनी को सिर्फ तीन माह में। अगर अर्निंग पर, पर शेयर की बात करें तो यह आठ पॉइंट सोलह हो गया है, जो कि क्वार्टर टू में सिर्फ सात पॉइंट छः नौ था, यानी कि अर्निंग पर शेयर भी बढ़ा है। मिला जुला कर बात यह है कि quartet 3 के नतीजे क्वार्टर टू के मुकाबले बेहतर हैं। इससे यह लगता है कि कंपनी ग्रोथ कर रही है। अगर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करें तो इसमें प्रमोटर्स के पास सिर्फ पच्चीस परसेंट हिस्सेदारी है इस कंपनी में, पब्लिक के पास तिरपन परसेंट की हिस्सेदारी है और अदर्स के पास, जिसमें एफ आई आई और डी आई आई आते हैं, उनके पास सिर्फ बाईस परसेंट की हिस्सेदारी है।
होना ये चाहिए था कि प्रमोटर्स की होल्डिंग इस कंपनी में अगर और अधिक होती तो ज़्यादा बेहतर होता। फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, कंपनी के फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है और finance सेक्टर की कंपनी है तो इसका फ्यूचर भी ब्राइट होने वाला है। अगर आपके पास इस कंपनी के शेयर हैं तो डिविडेंड लीजिए और लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कीजिए, निश्चित इस कंपनी में बेनिफिट होगा। लेकिन जो नए लोग हैं और इस कंपनी का शेयर बाई करना चाहते हैं तो वो भी एक सही समय देखकर, अर्थात आरएसआई देखकर इस कंपनी के शेयर को बाई कर सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म के उद्देश्य से। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। और मैं हर एक डिविडेंड के ऊपर जो ज़रूरी डिविडेंड होते हैं उसके ऊपर ज़रूर वीडियो बनाता हूं। तो अगर आप इस तरह के नॉलेज से रूबरू रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, शुक्रिया, धन्यवाद।